जय हिंद, वंदे मातरम साथियों, मैं हूं प्रिंस। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे SSC GD 2023 के अपडेट के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर पीईटी और पीएसटी का जो अपडेट है वो जारी कर दिया गया है ऑफिशियली कि इसका दोस्तों जो फिजिकल है वो कब से कराया जाएगा SSC GD 2023 का। तो इस वीडियो को दोस्तों आप कंप्लीट विजिट कीजिएगा, बहुत ज़्यादा दोस्तों इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी लोगों के लिए रहने वाला है। तो वीडियो को दोस्तों शुरू से अंत तक विजिट जरूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक भी जरूर कर दें मेरे भाई, क्योंकि इंपॉर्टेंट जानकारी सबसे पहले Study For Genius के इसी यूट्यूब चैनल पर आप सभी को मिल जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले बात कर लेते हैं, यहाँ पर अगर आप एओसी यानी सेना आयुध कॉर्पोरेट केंद्र की तैयारी कर रहे हैं, यानी आर्मी ऑर्डिनेंस की तैयारी कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप चक्षु पब्लिकेशन की इस बेस्ट बुक को परचेस कर सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है आप सभी लोगों के लिए। अगर आप इस बुक को परचेस करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स इसका जो लिंक है मेरे वीडियो के DESCRIPTION बॉक्स में आपको प्रोवाइड करा दिया है। लिंक से आप ऑनलाइन इस बुक को परचेस कर सकते हैं। अगर आप इसे ऑफलाइन परचेस करना चाहते हैं तो दोस्तों किसी भी नज़दीकी बुक सेंटर से ये बुक इजीली आप परचेस कर पाएंगे। काफ़ी ज़्यादा one of the best book रहने वाली है आर्मी एओसी के लिए, ठीक है। जिसको परचेस करना है वो कर सकता है, लिंक इसका वीडियो के DESCRIPTION बॉक्स में मौजूद है। जी हाँ दोस्तों, अब बात करेंगे यहाँ पर ऑफिशियली जो अपडेट आया है SSC GD 2023 को लेकर। जी हाँ दोस्तों, एक नोटिस बहुत ज़्यादा वायरल किया जाए, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये कमीशन की तरफ से दोस्तों आ, ये नोटिस जो है जारी किया गया है। ऐसी इसमें बात कही जा रही है। ऊपर आप देखेंगे तो लिखा है the commission has decided to conduct the following examination as per the schedule given below. यानी इन्होंने बोला है कि जो एसएससी कमीशन है, जो यहाँ पर स्टाफ सिलेक्शन कमीशन जो एग्जाम कराता है, उसके शेड्यूल जारी कर दिए गए हैं कि कब आपका एग्जाम होगा, कब आपका फिजिकल होगा। तो यहाँ पर चार ये शेड्यूल एग्जामिनेशन के इन्होंने जारी किए हैं। सबसे फर्स्ट पर है combined graduate level examination 2021 skill test, यानी यहाँ पर ये सीजीएल का है 2021 का स्किल टेस्ट, ये कब से कराया जाएगा इन्होंने ये बात कही थी पहले। लेकिन अब दोस्तों ये जो चीज़ यहाँ पर आई है, देखो combined higher secondary SSC C C H S L का भी है 2021 का। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे constable GD and central armed police force C A P F N I S S F and rifleman GD in Assam rifles examination 2022 P A T P S T दस चार दो हज़ार तेईस, ये दोस्तों इन्होंने यहाँ पर बताया है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको नंबर चार पर बताया गया स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और डी एग्जामिनेशन 2022। लेकिन हमें मतलब किससे है, हमें मतलब सिर्फ इससे है जो नंबर तीन पर लिखा गया है, ठीक है मेरे भाई।
तो अब बात ये आती है कि भाई साहब ये रियल है या दोस्तों ये फेक है या किसी ने इसके साथ कुछ छेड़छाड़ी छेड़छाड़ मतलब छेड़खानी की है, ठीक है। तो अब आपके माइंड में एक सवाल यही आ रहा होगा। तो सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं मेरे भाई कि यहाँ पर आप देखेंगे तो मेरे हिसाब से दोस्तों इसमें छेड़खानी की गई है, क्योंकि आप दोस्तों खुद ही समझ गए होंगे कि भाई साहब 2021 का चलो ये अपडेट यहाँ पर दे रहे हैं सीजीएल का और सीएचएसएल का, ठीक है। लेकिन जब यहाँ पर 2022 की बात आती है तो एनआईए की बात यहाँ पर नहीं होती है, ठीक है, क्योंकि एनआईए दोस्तों है ही नहीं, 2021 में भी नहीं था और 2022 में भी नहीं है, एनआईए की कोई भी पोस्ट नहीं है। लेकिन इस बार एनसीबी जोड़ा गया है, एनसीबी इसमें नहीं इन्होंने ऐड किया है। चलिए कोई बात नहीं, ये भूल गए होंगे ये ऐड कुछ करना। लेकिन जब आप इनके यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर दोस्तों इनके फॉन्ट पर आप नज़र डालोगे तो फॉन्ट इनके कुछ ज़्यादा दोस्तों बोल्ड हो जाते हैं यहाँ पर, और कुछ ज़्यादा ही दोस्तों जूम इन्होंने कर दिया, कुछ ज़्यादा ही थोड़े बड़े कैपिटल लेटर बना दिए इन्होंने, ठीक है। बाकी सब दोस्तों आप नीचे देखेंगे सब दोस्तों स्मॉल लेटर में है, ठीक है। लेकिन फ्रेंड्स ये एसएससी जीडी का ही, क्योंकि इस पर पर्टिकुलर फोकस किया गया है, तो इन्होंने इसको दोस्तों ज़्यादा इन्होंने ज़्यादा एक तो बोल्ड और डार्क ज़्यादा दिखाया है, और यहाँ पर थोड़ा सा इन्होंने लार्ज कर दिया थोड़ा सा इसका साइज, ठीक है। तो मेरे हिसाब से दोस्तों यहाँ पर जो ये एसएससी जीडी 2022 का जो अपडेट ये दे रहे हैं 10 तारीख से, पहले तो दोस्तों फिजिकल नहीं होगा, पहले रिजल्ट आएगा। तो पहले रिजल्ट का अपडेट आना चाहिए था मेरे अकॉर्डिंग तो, लेकिन उन्होंने डायरेक्टली पीएटी और पीएसटी का अपडेट दे दिया है। जिन्होंने भी दोस्तों ये यहाँ पर तैयार किया है उनकी गलती ये हुई है कि भाई साहब उन्होंने यहाँ पर जो है पहले ही रिजल्ट का अपडेट देने से पहले ये पीएटी पीएसटी का दोस्तों अपडेट दे दिया मेरे भाई, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों बात ये आती है कि बिल्कुल दोस्तों ये जो न्यूज मैं आप सभी को बता रहा हूँ ये पूरी तरह दोस्तों यहाँ पर सही नहीं है, इसकी दोस्तों हम यहाँ पर पूरी तरह सही होने का दावा नहीं करते हैं, ठीक है। आप भी खुद समझ गए होंगे कि भाई साहब पहले रिजल्ट आता है, ना कि पीएटी पीएसटी का जो है यहाँ पर डेट आती है, ठीक है। तो अब आपको क्या लगता है दोस्तों कि रिजल्ट जो है कब तक आएगा और पीएटी पीएसटी कब तक होने वाले हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूं कि मेरे अकॉर्डिंग कब तक दोस्तों रिजल्ट आएगा, तो रिजल्ट मैं आपको कितनी बार बता चुका हूं, जो इन्होंने दस चार दो हज़ार तेईस यानी दस अप्रैल इन्होंने बताया है कि ये पीएटी पीएसटी होगा, नहीं, इतनी जल्दी नहीं होने वाला है। पहले दोस्तों इसका रिजल्ट आएगा और रिजल्ट दोस्तों जो आपका आने वाला है वो अप्रैल में ही आने वाला है, ठीक है। और अप्रैल में आने के बाद एक से डेढ़ महीने का टाइम आपको फिजिकल के लिए दिया जाएगा, यानी कि फिजिकल आपका दोस्तों जो होगा ना वो कब होगा, अप्रैल मई, मई और जून में, जून के समथिंग दोस्तों, मई के लास्ट में और जून के स्टार्टिंग में जो है आपका फिजिकल होगा। पहले मेरा जो फिजिकल हुआ था दो हज़ार इक्कीस में जब मैंने एग्जाम पास किया था तो इकतीस मई का मेरा फिजिकल था, ठीक है मेरे भाई, इकतीस मई का फिजिकल था मेरे भाई यहाँ पर। और फ्रेंड्स उसके बाद दोस्तों जो मेडिकल हुआ था वो हुआ था बारह, ये हुआ था दोस्तों बारह सितंबर के आसपास, ठीक है, बारह सितंबर के आसपास दोस्तों ये मेरा यहाँ पर मेडिकल हुआ था। इकतीस मई को मेरा फिजिकल था, यानी स्टार्टिंग में दोस्तों फिजिकल पड़ा था, स्टार्टिंग में मेडिकल पड़ा था, ठीक है। तो ये दोस्तों बात आती है यहाँ पर। लेकिन आप सभी को बता दूं मैं यहाँ पर भाई साहब चौबीस दिसंबर को जो है रिजल्ट आया था दो हज़ार इक्कीस में और इकतीस मई को मेरा फिजिकल था। तो आप खुद से चेक कर सकते हैं कितना टाइम मिला था, ठीक है, लगभग पाँच से छः महीने का टाइम मिला था। और इसमें भी दोस्तों आपको तीन से चार महीने का टाइम तो डेफिनेटली मिलना ही है, ठीक है। ये एक दो एक दो महीने तक फिजिकल चलते हैं, आप सभी को पता है। तो इसलिए दोस्तों टाइम मिलना बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर ज़रूरी है बच्चों को, नहीं तो टाइम नहीं मिलेगा तो इतनी जल्दी कराएंगे तो बच्चे फिजिकल की तैयारी भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि भाई गर्मी में फिजिकल होने वाला है पिछली बार की तरह। इस बार मुझे लगता है कि और ज़्यादा गर्मी आने वाली है पिछली बार की तरह, पिछली बार से और थोड़ी ज़्यादा गर्मी रहने वाली है, क्योंकि मई से बाद में ही फिजिकल होने वाला है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा एक बार कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा। और फ्रेंड्स जो भी आपको जानकारी चाहिए वो कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you all of all, जय हिंद, वंदे मातरम।